जैशी हरी पद्दू आज का विशे है गीता जी के शंकला से दुतिय अध्याय हमारे चल रहा था दुतिय अध्याय के 18 श्लोक संपूर्ण हुए थे 19 श्लोक से हमें प्रार्म करना है आईए देखते हैं लेकर चलते हैं आपको 19 श्लोक की और क्या कहा गया है काई जो इस आत्मा को मारने वाला समझता है तथा जो इसको मरा मानता है वे दोनों ही नहीं जानते हैं क्योंकि यह आत्मा ना मारता है और ना मारा जाता है जो इसे मरा मानता है या मारने वाला समस्ता है जो इसे मरा मानता कि मर गया या मारने वाला समस्ता है वो दोनों ही नहीं जानते है क्योंकि आत्मा ना मारता है ना मरता है आत्मा मरता तो है नहीं और मारता भी आत्मा नहीं है शरीर मारता है अगर तुम संसार की दृष्टी से ही देखना चाते ओ अर्जुन तो वास्तम में तुम तो किसी को मारते ही नहीं ये तो आत्मा मारता है ये बात क्यों समझाई ये बात इसलिए समझाई क्योंकि अर्जुन इसलिए मोहग रस्ता कि ये मर जाएंगे मेरे पितामा आदी तो भ पहरी बात तो मरता नहीं है तो इसलिए किस बात का किस की हत्या और मारता भी नहीं है शरीर मारता है बाद में शरीर रूपी धर्म समझाएंगे अभी तो आत्मा की दृष्टी से समझा रहे हैं क्यूंकि आप लोग सोचने लगेंगे कि भाईया चलो मरता नहीं है मारता तो ह है आत्मा नी मारता बंदू हुआ आत्मा तो अंदर बैठा जब आत्मा इस शरीर 돌 संलगन होता है तभी कोई कृिया स gera मत नहींוד आत्मा तो मुक्त है सदेव, सच्छ है, निरमल है, उसमें कोई विकार नहीं है, दुखादी नहीं है, जब इस से देह से जुड़ जाता है, तब उसमें ये विकार उत्पन्नोत है, तो इसलिए देह मारती है, आत्मा नहीं मारता है, अब इसमें इस कौन वाली गीता जी ने अपना क्या जोड़ा ये दिखाते हैं बहुत अध्भूत अच्छी बात जोड़ी है अच्छी बात जोड़ी है लेकिन पहले सुनिए उनकी अच्छी बात क्या है तो इन्होंने का आए ये देखो 19 श्लोक पहले इसका श्लोक बता देता हूं ये श्लोक क्या है 19 तो 19 श्लोक जो है वो है आपका प्रसइश लोक हैं ये सब, हन्यते माने वद करना, मारा जाता है, तो हन्ती तो न मारता है, और हन्यते न मारा जाता है, इस कौन वाली गीता ने देखे, क्या बात कईए, अद्भूत बात है हमें भी पसंद आई लेकिन इसकी बाद में बताएंगे कि आप लोगों कैसे समझाने के प्रेपने करते हैं जब देधारी जीव को किसी घातक खतियार से आगात पहुँचाए जाता है तो यह समझ लेना चाहिए कि शरीर के भीतर का जीवात्मा मरा नहीं ठीक है आत्मा इतना सुप्ष में कि इसे किसी प्रकार के बहुती कतियार से मार पार ना असंबव है जैसा कि अगले श्लोकों में सपस्ट हो जागा बिलकुल अच्छी बात नहीं जीवात्मा अपने अध्यात्मेक स्व biking कारण वद्य है जिसे मार जाता है यृज्श जीसे मरा गुवा के वल्या शरीर होता बहुत बढ़िया बात है शरीर ही तो मार जाता ये मारा समझा जाता है कि इसका दात पर शरीर के वद्ध को प्रोथसाहित करना नहीं है यह बहुत बढ़िया बात हो लेकिन इसका अर्ट ये नहीं कि तुम सबको मारोगे बगवान ने अर्जुन को कह दिया कि नहीं कि आत्मा कहा मरता है तो तुम जितने भी यह दुर्याचरन करने वाले हो यह जि डाकू डकेता दी कोई भी हत्यारे हो वो ये ना सोच लें कि आत्मा तो मरता नहीं और ना आत्मा मारता है तो मैंने थोड़ी मारा भी गिया तो इसलिए तुम मार कट मचा दो सारे में ये अर्थ नहीं है भगवान का ये बहुत बढ़िया बात इन्हों ने बताई वैदिक आदेश है मा हिंस्यात सरवा भूतानी किसी भी जीव की हिंसर ना करो ना ही जीवात मावद्य है का अर्थ यह कि पशु हिंसा को प्रोच साहन दिया जाए किसी भी जीव के शरील की अनधिकार हत्या करना निंद्य है और राज ये तता भगवात विद्वान के द्वारा दंडनी है जब आपको अधिकार नहीं है तो आप हत्या नहीं कर सकते कैसा अधिकार आज के समयब पुलिस अधिकार है उस समयब बिए उसको तो नियूक्ति किया गया था इंड्रिक हो रहता अभ यहां इन्हों mean कहा दिया किसी भी जीव की हिंसा ना करो बहुत अच्छी बात करें नहीं और आगे जब ख्षत्रिये के लिए आईए ये श्लोक में बता देता हूं अभी से इनों नहीं 31 स्लोक में कहा है साई हिंदी में बता देता हूं ख्षत्रिये होने के नाते अपने विशिट्ध धर्म का विचार करते हुए तुम्हारे लिए अन्ने कोई कारे नहीं है बता दिया पिर धार्मिक संगिताओं का इन्होंने एक शलोक दे दिया उसमें का है धर्म के लिए युद्भूमि में वद करना तो था याग्यक अगनी के लिए पशुओं का वद करना हिंसाकार नहीं माने जाता क्योंकि इसमें नहीं धर्म के कारण पर तेक व्यक्ति को लाप पहुंसता है और यग्यमें बली दिये गए पशुओं को एक सुरूप से दूसरे में बिना विकास प्रक्लिया के ही तुरंत मनिश्य के शरी प्राप्त हो जाता है इसी प्रकार युद्वोवी में मारेगे शत्रिये यग्यसंपन करने वाले ब्रामनों को प्राप्त होने वाले स्वर्ग लोक में जाते हैं तो ब्रामन द्वारा जो वद होता है पशुर हिंसा होती है शत्रिये के कहने पर यजमानों के कहने पर उससे लोक में तो हित होता ह है परलोक में भी हित होता यह स्वैम स्वीकार कर रहे हैं इनों ने उसका उधारण दिया तो स्वीकार कर रहे हैं और इधर कह रहे हैं कि भाईया हिंसा मत करो हिंसा मत करो बिल्कुल भी मैं भी इसी पक्षम हूँ मैं भी इसी पक्षम हूँ हमारे द्वारा भी मेरे द्वारा भी कभी किसी की ऐसी हिंसा नहीं होती यज्यादी में पशो हिंसा के हम भी समर्थन में नहीं है जिस काल में वो था मैं पहले भी बता चुका हूँ, कलियुग में वो वर्ज है, ना ऐसे मंत्र प्लब दें, ना ऐसे ब्राम्मर जो उसे मंत्र उसे कष्ट न होने दें और उसे स्वर्गलोक में भेज दें, हो भी तो हमारे सम्मुख नहीं, और ऐसी सामग्रिया कहां से लाओ सब लोग यह पवित्र हैं, शिखा, सूत्र, हीन है, मैं भी इसी विचार धारक हूँ, इन्होंने भी बहुत अच्छी बात कही, अहिंसा अतमक है, इस कौन भी इस विचार में, इस विचार में क्या वैसे भी सात्विख है, मुझे ऐसा लगता है, लेकिन, लेकिन, तुमने जिस जिन श्लोकों का तुम हवाला दे रहे हो संदर्व दे रहे हो रेफरेंस दे रहे हो और एक और कह रहे हो कि हिंसा नहीं करनी चाहिए यह बात या तो तुम्हें पूर हिंसा के जिस हिसाब से तुम्हारी विचारदारा है उसके अनुसार तो तुम्हें पूर्ण अहिंसा आत्मक होना चाहिए यग में वो इसमें उसमें को तुमने तुमने तो धज्यें उड़ा रखी है चास्त्रों की कैसे कि तुम अभी आगे कहने लगोगे अभी यहां तुमने कह दिया कि कि खत्रिय को युद्ध खत्रिय के लिए युद्ध करतव्य है तो अर्जुन के लिए युद्ध करतव्य हो गया था तो भाईया अर्जुन ने पहले ये भी तो कह दिया था इसी दुतिय अध्याय में इसी दुतिय अध्याय में कह दिया था पांच वे स्लोक में कि इसलिए इन महानवाव गुरुजनों को नमार कर इस लोक में भिक्षाकान नभी भोगना कल्यान कारक समझता हूं कौन खाता है भीक मांके किसे अधिकार है ब्रामनों को ये बात तो तुम्हें पता होगी जिसने ये सब लिखा है हिंसा हिंसा वादी जो बाते लिखी है यग्य में पशू की बली देने पर वो स्वर्ग में जाता है और ब्रामन को पाप नहीं लगता है और लोक में भी कल्या आधि-ाग्या है कि भिख्षा मांगना ब्रह्मण। कि कि एक प्रकार से अपने को कि तो तुम लोग कहते होगे अपनी इच्छ नुसार कोई भी वर्ण स्विकार करSudश कोई करNothing वाले जो कहते हैं कि इच्छानुसर कोई भी वन्ट स्वीकार कर लो तो अर्जुन तो एक प्रकार से श्री किष्ण से कही रहे थे तब उन्होंने क्या कहाए आगे कि शत्रिय के लिए युद्ध करना कल्यानकारी है और यह तो तुम्हें सोभाग्य मिला है युद्ध करने का यह बात आगे कहेंगे कब जब उन्होंने का भिक्षा मांग के खा लेते हैं ब्राह्मन बन जाते हैं और तुम भाईये इसको उन्हों वाले कहते हो कि कुछ भी बन जाओ उसे इच्छा सही यह जो दोगली बात है ना अपने सिद्धान्त को परचारित करने के लिए बढ़ आगला शलोक आपको बता देते हैं बीसवा शलोक यह आत्मा किसी काल में भी ना जन्मता है और ना मरता है अध्वान ना यह आत्मा हो करके फिर होने वाला एक क्योंकि यह अजन्मा नित्य शाश्वत और पुरातन है शरीर के नाश होने पर भी यह नाश नहीं होता इसका नाश नहीं होता शरीर के नाश होने पर भी बीसवे शलोक में कहा गया है बहुत यह भी प्रसिद्ध शलोक है इसमें प्रसिद्ध क्या है यह वाक्य बहुत प्रसिद्ध है शरीर के मारे जाने पर भी नहीं मारा जाता, ना हन्यते हन्यमाने शरीर के मारे जाने पर भी इस शरीर को मार दो फिर भी नहीं मारा जाता, पूरा शलोक तो आपको बता देते हैं, वैसे आप कहीं भी देख सकते हैं, शरीरे ये कहा गया है, समझ लेते हैं इस लोक को एक बार, तो भईया ये आत्मा किसी काल में भी जनमता नहीं है, किसी काल में भी ना जनमता है ना मरता है, जनम नहीं लेता आत्मा, क्या आत्मा का जनम हो गया, और मरता भी नहीं है, ना जनमता है, ना मरता है, तो क्या करता ह शाश्वत है भगवान का शुरूप है भगवान का एक भाग है अमरेगा क्यों अत्वा ना यह है आत्मा हो करके फिर होने वाला है हो गया और फिर दुबारा हो गया ऐसा नहीं है शरीर की बाती हो गया थमापत हो गया फिर दुबारा है ऐसा भी नहीं है आत्मा क्योंकि यह अजनमा है, इसका अजनम नहीं होता, नित्य है, हर समय रहता है, ऐसा कोई समय नहीं है कि ये ना रहता हो, शाश्वत है, जब से भगवान है, तब से ये आत्मा है, तुम तवी से हो जब से भगवान है, तुम भी भगवान की तरह सनातन हो, शाश्वत हो, सनातन धर्म की भात सबसे प्राचीन है शरीर के नाश होने पर भी है नाश नहीं होथा इस शरीर का नाश को जाएगा फिर भी नहीं मरेगा तभी तो कहते हैं वह चले गए कोई मरता है अमुक चले घए अमुक तो वह पढ़े चिता पर पढ़े यह कहना कि वह चले गए वह तो भहिया जी वह तो पड़े हैं वहाँ पर अरे भहिया वह तो पड़े नहीं कि इस समझा ता है यह पुरातन ने घया कि हो कि जो गए हैं वह आत्मा थे और अभी जो पड़े हैं उनका शरीर है। वे पुरुष केसे किसको मरवाता है और केसे किसको मारता है। अब जो भी पुरुषी नाश रच समझता है कि इसका याही है नित्य पर की बंख muito कई से किसको मारता बता कि सषरीर में फिर प्रान है नहीं इस घरितनता तो शरीर हम क्यों गर्व जब है निकल जाते तो एस बड़ा रहा नहीं ऐए गजुदी शरीर में चेतनता हो तो अपने आप से उठना चाहिए तो मतलब चेतनता जिसमें थी वो तो चला गया तो मार और चेतनता को हम मार नहीं सकते बस हमने एक ऐसा आगात किया कि वो आत्मा इस शरील को छोड़के चला गया हटा हम जा रहे है तो जो विक्ति ये जान लेता है वो कैसे किसक मरवाता है ये जान लेता है और इसमें जीता है और ये बात ध्यान रखने योग्य है कि जो ये जानता है कि मैं आत्मा को नहीं मार सकता आत्मा अवद्य है और ना आत्मा द्वारा किसी को मारा जा सकता है वो यह भी जानता है कि जो मेरी आत्मा है वही सामने वाले की आत्म इसलिए अनावश्य कष्ट किसी को देता ही नहीं है इस चक्र में पढ़ता ही नहीं है इसलिए कैसे किसी को मारता और कैसे मरवाता जब भली भांती जानता है कि जो मैं हूँ वह है मैं उसे कैसे कष्ट देगी है तो कष्ट नहीं दे सकता और नाश होगा नहीं नाश होगा त पुराने शरीरों को ट्याग कर दूसरे दूसरे नए शरीरों को प्राफ्त होता है क शरी की आत्मा तो नहीं मरता कोई भात मुझे आत्मा से प्रेम इसस爾ी प्रे में यह जो आँन्वाट हे और यह सब यह सब जो ओष्टों की बनावट है चाती कंधा यह मुझे प्रिये हैं तो भी भगवान कहे रहे हैं कि अगर इनके वियोग का ही इनसे तू दूर जाता है इसलिए शोक करता है तो भी उचित नहीं है क्योंकि मनुष्य जैसे पुराने वस्त्रों को त्याक कर नवीन वस्त्र धारण करता है वैसे ही जीवात्मा पुराने शरीर को प्यात कर निया अचिछी मांक कर लेता है को एक सीमा होती है भले ही आजकल के यह एक तेप्र कोई नएवस्थर लाता आपके जनम दिन का और हो कि और हो कोई और अन्य उत्सव भी वाध है प्रसंद न आ कि आप उसके लिए प्रसंद होता हैं पैल लेता पुड़ानकर लगता है तो पुराने वस्तर चले गए अब मैं क्या करूंगा रोते बैठके नहीं एस सी ज्ञा नहीं रोता वो जानता है वस्तर्स का क्या होना है अरे नवीन वस्तर खाला करें पहेशन है है पेशन है क्या पुराने ओल्ड क्या मित्त बत्चन वाले कपड़े पहनते हो तू कहते के जमाने की दोती कुर्ता पहनते हो तो पहर दोती कुर्ता की तो अलग बात है तो नवीन वस्तर में जैसे आप लोग प्रसंद होते हैं क्योंकि आपको ग्यान है क्या ग्यान है कि यह जो वस्तर है इसकी गती नाश ही है यह नाश को ही प्राप्त होगा यह दिव्य वस्तर न आज होना है ऐसे ग्यानि जनरीत रिशी मुनियादि धर्मात्मा लोग भक्तों लोग जानते हैं भाईया शरीर दो मर जाएगा यह शरीर जोंकर कड़ेंगे निकाल 돼m तो इसलिए शोक मत करो के तुम शोक करने भूडे हैं अरे दूसरे शरीर को धारं करेंगे क्या पता तुम गुरुचन बन जाओ इनके अगले जनम में क्या पता इसलिए वह तो भी शोक करना हुचित नहीं है हे अर्जुन इस आत्मा को शस्त्रादी नहीं काट सकते हैं और इसको अच्छा ये जो श्लोक है 22 ये भी बहुत प्रसिद्ध श्लोक है प्रसिद्ध श्लोक है इसको भी सुन लो मनुष्य जैसे पुराने कपड़ों को त्याग कर क्या था क्योंकि जैसे मनुष्य पुराने वस्त्रों को त्याग कर दूसरे नवीन वस्त्रों को ग्रहन करता है वैसे ही जीवात्मा पुराने शरीरों को त्याग कर दूसरे नए शरीरों को उप्राप्त करता है इसका संस्कित का श्लोक सुनो आपको याद आएगा लगभग सभी लोगों को याद आना चेहें पुराने बस्त्रों को त्याकर जैसे नवी रस धारन करता है ऐसे ही आत्मा जीव आत्मा पुराने शरीप को आपको याद होगा संगर्ष मूवी आई आपको के सा पता बच्पन में तो हम भी देख लिया करते थे और अच्छी बात है अगर किसी भी चल्चित्र में से कोई अच्छी जी ढूंड़ो फैर अब तो हम ने छोड़ दिया यह सब तो नाम लेना उचित नहीं लग रहा लेकिन वो श्लोग बोला है गीता जी का महिमा है वो श्लोग बोला है तो उन सबका नाम आना चीव बढ़िया है अक्षे कुमार की एक मुवी थी चल्चित्रती संबटे नाम था संगर जिसमें आशुतो श्राणा भी था उडूरूरूर कुमार ये श्लोग बोलता है कौन सा वासांसी जीर्णानी यथा विहाय नवानी ग्रहनाती नरो अपरानी तथा शरीरानी विहाय जीर्णान न्यानी संयाती नवानी देही जीर्णान न्यानी संयाती नवानी देही तो प्रसिद्ध श्लोग था इसलिए हमने आपको बता है अगला शलोक अगली उसमें क्या करे हैं? 22 में हे अर्जुन इसा आत्मा को शेस्तरादी नहीं काट सकते और इसको आग नहीं जला सकती तदा इसको जल नहीं गीला कर सकते और वाईयू नहीं सुखा सकता संसार में किसी भी वैज्यानिक कोई भी बम बनाने वाला कोई भी न्यूकलियर बनाने वाला आज तक ऐसा कोई अविश्कार ना तो कर सका है ना भूतकाल में भी कभी हुआ है ना वर्तवान में कोई कर रहा है और ना भविश्य में ही ऐसा कोई अविश्कार हो सकता है कि जिसके द्वारा आत्मा का नाश किया जा सकते क्योंकि आग, क्योंकि यहां के लोग जो कुछ भी बनाएंगे वो इस प्रक्रिटी से ही बनाएंगे आत्मा का नाश स्वाइम भगवान भी नहीं कर सकते और इसमें क्या कहा जाए तो आत्मा का नाश कोई भी नहीं कर सकता क्योंकि वो एक शाश्वत तत्व है ना आग जला सकती है ना जल भिगा सकता है ना शस्त्र काट सकते हैं तो इसका श्लोक बहुत प्रसिद्ध श्लोक है आपको इस्मरण रहना चीए नैनन चिंदन्ति शस्त्राणी नैनम धहती पावक है ना चैनम कलेद यन्त्यापो ना शोशियती मारूत है नैनन चिंदन्ति शस्त्राणी छेद नहीं हो सकता शस्त्र से इसमें नैनम धहती पावक है जल नहीं सकता ये पावक से अगनी से जल नहीं सकता न चैनम कलेद यंत्यापो इसको जल से भी इसको गीला नहीं किया जा सकता ना शोशियती मारूत हर और वायू के द्वारा इसे सुखाया नहीं जा सकता अगला स्लोप क्योंकि ये आत्मा अच्छेद्य है ये आत्मा अदाह है अक्लिद्य और अशोश्य है तो ये आत्मा निसंद्य नित्य सर्व व्यापक अचल इस्थिर रहने वाला और सनातन है सनातन है ये आत्मा तुमारी आयू उतनी है जितनी भगवान की है भगवान से कम नहीं हो तुम आईउ के विषय में क्यों तुम भगवान च्रो इसमें ये मत्मान्ना कि मैं बड़ा हूं इस उसी और वह गलत नहीं रिख्वान नहीं इसलिए कि यह जीन नढूत है उनका जब्तों सबस्चें इस प्रभू है कब से कुछ मत दो सुख 친沟 जो तुर्म सिक्राइबं तो इसे काटा और यह सब क्यों नहीं कि आ जा सकता हैieso अधा है जलाय नहीं लिए शुका नहीं जा सकता कर दो सकता छोड़ दो तो आपने अंग्रेजी मूवी देखियोंगी मूवी की नाम से आप बहुत शीगर समझते हो अंग्रेजी मूवी देखियोंगी वह जल गया और फिर बन गया जल गया पिघल गया फिर बन गया आजई उसे उड़ा के कहीं और फेक दिया फिर आ गया शու्स्त्र से कट गया तुकड़े तुकड़े हो गया आत्म आत्म है यह आत्म कटता हीsome जुड़ने की दुबाद दूर गया आगे है यह है आत्म 25 वे श्लोग यह आत्मा अव्यक्त अर्थात इंद्रियों का विशे और यह आत्मा अचिंत अर्थात मन का विशे और यह आत्मा विकार रहित अर्थात न बदलने वाला का गया है इससे है अर्जुन इस आत्मा को ऐसे जानकर तु शोक करने को योग्य नहीं है अर्थात तुझे शोक करना उचित नहीं है अब भाया यहां बात आती है जब आत्मा अव्यक्त है व्यक्त नहीं हो सकता है इंद्रियों का विशे नहीं है तो इंद्रियों से आत्मा को कैसे प्राप्त किया जाता है और जब मन का भी विशे नहीं है तो मन से आत्मा का चिंतन करके आत्मा को कैसे प्राप भिक साधन दिये हैं किसी भी महां तक पहुंचने के आत्मा तक मन उसमें लगाओगे फिर चित उसमें लगए का चित एहंकार बुद्धी सब उसमें लगेगी तो ये सारे जब एक साथ लगेंगे तो आत्मा भी फिर जग जाएगी आत्मा भी अपने सुरूप में जग जाए जब इन सादनों को हम करते हैं मन को और इंद्रियों को उसमें लगाते हैं इंद्रियों को तो कैसे लगाओ इंद्रियों को लगाना कुछ नहीं है इंद्रियों को तो नहीं लगाना है बस रोकना है इंद्रियों को इंद्रियों को रोकना है बस अन्य विश्यों से मन को लगाना है बस आत्मा की जागर्टी हो अगला 26 वा श्लोक आता है और 26 वा जो श्लोक है क्या है कहता है वो 26 वा कहता है यदि तु इसको सदा जन्मने और सदा मरने वाला माने तो भी है अरजुन इस प्रकार शोक करने को योग यह नहीं है बहुत प्र ऐसा होने से तो जन्मने वाले की निश्चित मृत्यों और मरने वाले का निश्चित जन्म होना से द्वा इस से भी तु इस बिना उपाए वाले विशे में शोक करने को योग नहीं है अगर तु सोचे कि नहीं वही आहम आपके सिद्दान से सहमत नहीं है यह जन्मने वाला और मरने वाला है आत्मा अगर तुम ये सोचो तो भी तू शोक करने योग्य नहीं है क्योंकि ऐसा होने से तो जन्मने वाले की निश्चित मृत्यू और मरने वाले का निश्चित जन्म होना से दूआ है अगर जन्मने वरने वाला है तो जो जन्मेगा वो मरेगा और जो वो वश्य जनम लेगा ये भी सिद्धानत है इससे भी तू इस बिन उपाय वाले विशे में शोग करने को योग ये नहीं है 28 श्लोक ये भीशमादिकों के शरीर माया माय होने से अनित्ते हैं इससे शरीर योग के लिए भी शोग करना उचित नहीं क्योंकि है अरजुन संपून प्राणी जनम से पहले बिनाशरीर वाले और मरने के बाद भी बिनाशरीर वाले ही हैं केवल बीच में ही शरीर वाले पतीत होते हैं फिर उस विशे में क्या चिंता तुम क्या सोच रहें जी जो हैं लंबी-लंबी श्वेत दाड़ी वाले जो हैं ये बीच में जी है चाहा इनका शरीर माइक नहीं है इनका शरीर भी माइक है माया मैं शरीर है और ऐसा नहीं है कि पहले से सनातन शरीर है इनका ये नहीं प्रारंब में भी और अंत में भी सभी प्राणी जन्म से पहले भी और अंत में भी बिना शरीर वाले होते हैं सभी प्राणी और बीच में ही शरीर वाले दीखते हैं और हम वो बीच का याद रखते हैं तो जब इनका शरीर यह है इने किराय का शरीर है जर जर हो जाएगा हो रहा है चला जाएगा तो शडीर के विशे में शोक मत करो तो इस विशे में चिंता क्या करनी जब बीच में ही दिखाई पड़ रहे है कोई चीज उसमें चिंता क्या करनी ना प्रारम में रही है ना अंत में रही है बीच में आगे कुछ समय के लिए तो उसके लिए शोग क्या क्या शोग करना उसके लिए हे अरजुन यह आत्मतत्त तो बड़ा गहन है अच्छा यह जो 27 वा श्लोक था कि जनमने वाले की मृत्ति और मृत्ति वाले का जनम निश्वित है इसमें चमतकारी बात कही इन्होंने इसकोन वालोंने क्या बात कही जनम मनुष्य को अपने कर्मों के इनुसार जन ग्रहन करन होता है और एक कर्म अवदी समाप्त होने पर उसे मरना होता है जिससे वह दूसरा जनम ले सके इस प्रकार मुक्ति प्राप्त कि ये बिना ही जन्मनित्यु का ये चक्र चलता रहता है जन्म